हमारे खर की पास गाउं का सबसे उंचा पेड़ है राजु को और मुझे उस पर चड़ना बेहत पसंद है मीना आज हम पेड़ पर चड़ेंगे तुम्हें लगता हैं चोड़ पाएंगे कोई मुश्किल थोड़ी है ओओ ओओ ध्यान से राजु ओपर आओ उतने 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 उपर नहीं इना राजु बस पहुची गया राजु और उपर नहीं और राजु यह क्या कर लिया मेरी बाँ तर्द हो रहा है है यह तूट गई है ठेरो मैं मा को बला कर लाती हूं और राजु को देखो मिठ्टू इसका ध्यान रखना अब देखना इसे अपनी मा से डाज पड़ेगी राजु के गिरने से मा को बहुत फिक्र हो गई और मैं भी डर गई थी हम तुरंत हेल्ट सेंटर वाली दीदी को दिखाने गए काश हेल्ट संटर वाली दीदी अभी गाह में ही हूं देखो मा दीदी की साइकिल वो रानो के घर में है अरे रानो बेची क्यों दीदी तुमारे यहां है हां वो मेरी मा के पास है मा अंदर नहीं गई उन्हें पता था कि रानो की मा और उसका नना भाई बहुत बिमार थे उन्हें एड्स की बिमारी थी गाओ के कई लोग एड्स से डरते थे और वे इनके पास आते तक नहीं थे कि यह लोग अंदर जा रहे हैं रानु के मान को एज है और उसके भाइ को भी मेरे पिताजी कहते इनको यहां से चले जाना चाहिए हमें उनकी यहां नहीं चाहिए मैं देखूं तुम क्या बना रही हो रानो हो सकता है रानो को भी एज हो हाँ रानो को एज है रानो को एज है रानो को एज है रानो कितनी सुन्दर तस्वीर है अरे क्या बात है रानो दीधी अच्छा हुआ आप यहां मिल गई देखे न इस लड़के ने क्या किया पेड़ पर से गिर पड़ा क्या हो गया राजू, ज़रा देखूं तो कौनी को मोट सकते हो गनीमत है, तुम्हारी बाह टूटी नहीं है सिर्फ मोच आई है और एक खास बात जब तक बाह ठीक नहीं हो जाती इसे पट्टी में लड़का कर रखना होगा फिर दीदी ने बैक से पट्टी नेकाली और बान कर राजू की बाह को सहारा दिया राजू तो खुश था कि सब उसी के आसपास खड़े थे आपकी बड़ी महरबानी दीदी फिर उस पेड़ के पास बजजा ना राजू और फिर मा बहुत नाराज हुई अब तू बता मीना तूने इसी पेड़ पर चड़ने ही क्यों दिया पर मा मैंने तो कहा था उपने उपर मचड़ो मैंने तुमसे हजार बार कहा है कि एक ना एक दिन तुम्हारी गर्दन तूटेगी जर्दन तूटेगी हजार बन और अपनी कमीस देखो अभी तो तुम्हे दिलाई थी मा ज्यादा देर तक गुफसा थोड़े ही रह सकती है यह ले, बेटा दूद पीले मा पी ले बेटा, अभी अच्छा गरम है, मा, क्या बात है मीना, मा वो बच्चे रानो को क्यों तंकर रहे थे, रानो, शायद इसलिए कि उसके घरवालों को एड्स है, पर एड्स है क्या, ये, ये एक बिमारी है मीना, एक बहुत खतरनाक बिमारी, मैं जानता हूँ एड्स क्या नहीं, तुम्हें नहीं पता, तुम्हें कुछ नहीं पता, हाँ, पता है, ओ, तो बताओ फिर, वो एक चीज है, एक बड़ी इसी चीज, इतनी बड़ी लगती है, इतनी, देखा, तुम्हें एड्स के बारे में कुछ भी नहीं पता, तुम दोनों बस भी करो, जब दीदी म मिलेंगी तो उनसे एज के बारे में पूछेंगे मीना अब जाकर पानी ले आओ अच्छा मा उससे कुछ नहीं पता कुछ भी नहीं मैं पता इसे कुछ नहीं पता किसी को भी एज के बारे में कुछ नहीं पता मा को भी नहीं तो फिर किस से पूछूं मीना, रानु, रानु अरे रानु कौन, मीना मैं पानी लेने जा रही हूँ, आओगी नहीं, मैं नहीं आ सकती रानु बेटी मीना के साथ क्यों नहीं जाती मैं जाओं हाँ बेटी, और हमारी लिए थोड़ा सा पानी बिले आना अच्छा मा मुझे बहुत अच्छा लगा कि रानु मेरे साथ आई बेलोग जब से काउं वापस आए है रानु पहली बार किसी के साथ बाहर निकली जब हम नल पर पहुँचे शैतान बच्चे वहीं मौजूद थे मीना हे, मीना एज वाली लड़की के साथ क्यों है रानु क्या मैं तुमारी कॉपई पकड़ लूँ नहीं मिना परना उसकी कॉपई में ऐसा क्या है वो कॉपी में क्या घरवी है वो एज का चित्र बनाती है रानु उन की बात मत सुनो रानू एज वह यह मज़ा की बात नहीं है तुम उसे क्यों चड़ाते हो तुम एज की बारे में कुछ नहीं जानते हम जानना भी नहीं चाते हैं एक दिन बहुत तेज हवा चल रही थी और आस्मान में चारों तरफ पतंगे उड़ रही थी राजो की बार ठीक हो चली थी इसलिए माने इसकी पटी हटा दी वो बहुत खुश हुआ आउ मीना चल कर पतंग उड़ा दे पतंग पतंग रुको दो मैं आ रही हूँ पर पेड़ों पर मत चर्णा हवा इतनी तेज थी कि मैं पड़ी मुश्किल से पतंग पकड़ पा रही थी उसे छोड़ दो मीना मैं भी पतंग उड़ाना चाहती थी पर राजो अपने में ही मस था वापस तो तुम तुम मुझे वापस तो अच्छानक मैंने देखा कि वे बच्चे रानों को तंग कर रहे थे उन्होंने उसकी कॉपी ले ली थी वापस तो कहा रहा वापस तो मुझे मैं कॉपी उठाने के लिए तोड़ी पर मेरे वहां पहुचने से पहले ही कॉपी हावा में उड़ गई दूर, बहुत दूर मेरे होश्यार मेठू, तुम सब के सब कितने खराब हो पर हम तो सिर्फ चलो यहां से चलते हैं, रानो मीना, तुम मेरी बनाए हुई तस्वीरे देखा चाहोगे सच मुछ देख लू यह तो बहुत सुन्दर है कैसे बनाई तुमने? पर यह तो कहानी चैसे लगती है हाँ, यह मेरी कहानी है कैसे मेरे पिताजी को एज्ज की बिमारी हुई और उसका हम पर क्या असर पड़ा? यह है मेरे पिताजी और मा तब हम सब कितने खुश थे रानो ने मुझे अपनी कहानी सुनाई उसकी मा बहुत सुन्दर थी उसने बताया कि उसके पिताजी उससे बहुत प्यार करते थे रोज उसके साथ खेलते थे फिर उसके पिताजी बिमार हो गए बहुत कमजोर हो गए और एक दिन डॉक्टर ने बताया कि उन्हें एड्स है मैंने रानो से पूछा उन्हें एड्स हुई कैसे उसने बताया कि उसके पिताजी मोटर के नीचे आ गए थे इससे उनका बहुत खुण बै गया उन्हें अस्पताल ले जाया गया जहां उन्हें खून दिया गया खून की जाच सही नहीं हुई थी कि वो सुरक्षित है या नहीं फिर पता चला कि वो एक ऐसे आदमे का खून था जिसे एड्स की बिमारी थी खून के जरिये एड्स के विशानू उनके शरीर में आ गए उनकी चोट तो ठीक हो गए पर एड्स उनके शरीर में बस गए जब रानो की मा और पिता के संग से उसका नन्ह भाया हुआ तो एड्स के विशानू उसकी मा के शरीर में भी चले गए अच्छा तू एड्स इस तरह एक से दूसरे को लगती है बिल्कुल सही और क्या तुमारे नन्ह भाई को एड्स तुमारी मा से हुई हाँ जब वो मा की पेट में था तभी उसके खून में चली गई और तुम रानो मैं डॉक्टर कहते हैं मुझे एड्स नहीं है दीदी आपको तो हमने देखा ही नहीं कोई बात नहीं बेटी अपनी कहानी बताना अच्छी बात है पर दीदी रानो को उसकी परिवास से एड्स की बिमारी क्यों नहीं हुई क्योंकि AIDS की बीमारी साथ रहने से नहीं होती और नहीं चुने भर से पर वो उनके साथ खाना गाती है उनके साथ रहती है नहीं जैसा रानो की कहानी से पता चलता है एज केवल कुछ कारणों से ही होता है और सबसे आम कारण है दो व्यक्तियों के भी समभोग अच्छा बच्चो मैं रानो के घर उन लोगों से मिलने जा रही हूं क्या तुम लोग भी आना चाहोगे चलो सब चले हाँ चलो बीदी मेरे चाचा को हाली में अस्पताल में खून चड़ाया गया था क्या उन्हें भी रानो के बाबा की तरह एच हो जाएगी ऐसा होना तो नहीं चाहिए क्योंकि आज कल अस्पतालों में खून देते समय काफी सावधानी बढ़ती जाती है मीना क्या उस पेड़ पर तुम्हारा भाई है है राजू है वो राजू ही था मैं तो दर गई कि कहीं वो फिर से न गिर पड़े राजू नीचे उतर राजू जाए दे नीचे आओ अरे अरे राजू फिर से बेचारा राजू अब उसकी दूसरी बाह में मोचा गई थी वो नहीं चाहता था कि घर जाए और माँ उसे देखें इसलिए वो हमारे साथ रानो के घर आया रानो और उसकी मा इतने खुश थे कि पुछो मत आज बहुत दिनों बाद उनके घर में कोई आया था और ये दिन हमारे लिए भी खास था मुझे दो मुझे दो मुझे दो मुझे दो मुझे दो सोचो भीरे सोचो घर की लड़कियों की सोचो